अपना अउकात में रहबू लोगन, तब फाइदा में रहबू राभी के लाइकी दिखे जाये के बाद चलगू की ना? ना, कउना कउ जाये के उँ देखा, उझे बाड़ी ना, उँ लाइकी के बढ़की सास है तीन गो सासुर, तीन गो सास एक ननल, अरे बाबरे बड़ा भारी परिवारबा दावल, समारत, तुहार कर्टब्या हम तुहालो के सर, कबो नीचा ना होगे दे बिटिया, घर में सब अलगा-फलगा बाका हमें? है सास के साड़ी आईने के दाई के हो? जेकरा जितना जूरी मिली उतने नदी दोर ना, एमें से के हूँ करना हमरा मरत के कमाई बप्थाईलल बड़ा तुहनी का आके अरे हमरा नईहर के बारे में क्यो कुछ कहे ला ना ता हमार दिमाग धनक जा हमार पतो हाईजा के दुस्मन वासे मिल गई ला हम अपन सारा हिसा तुही के लिखबा है अ तुहरे बाप और चच्चा का का उकातबा यह हमरा के खूब पताग कुल कुछ बुस्मन पाना सो अगर तो हनी के आख में तन खोई भी लाज होई ना अभी के अभी तो हमार गर छोड़ के बारिया जी बसो इनके बाएं अंग में फाइलस मार दिया है देले रते तो हमा के यी दिन देखे कर ना परे अव साड़ गलचास हम ने के कौनो मतलब ने के चुट के तो रहे हैं हम सपना पूरा कलास हमरे खादिर पैसा ने के सब इतना दहज मांगा ताड़न की हमरे जैसन गरीब आद मी बतावा कहुआ से थी लेकिन का लेकिन का लाइकवा तनी दुआ हाबा बहुरा के लबानी दुआ बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिवीव लेकर आया हूँ दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की स्टोरी कैसी है इस फिल्म के फैक्ट क्या है और इस फिल्म से जुड़ हुई बहुत सारी बाते आज में आप सबी से सेर करने वाला हूँ तो मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो में कंटेने वो बने रहें है दोस्ता दोकि बहुरानिस साथ महाराने जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तों यह बहुत ही भेखत्रिन ंपिलम और ऐसे फिलमें अगर भोजपुरी में back to back बनती है तो कहीं न कहीं जो भोजपुरी फिलमें है वो बहुत ही तरक्की करेगी तो दोस्त में आपको बता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म के नाम है बहुरानिस सास मारानिम दोस्तों एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है और ऐस है से फिल्म हैं अगर भोजपुरी में back to back बनती है तो कहीं न कहीं जो भोजपुरी फिल्म आइव फैमिली के साथ में बैट कर जीह एक साथ जीह देख सकते हैं ऐसी एप फिल्म बनाइगए है इस फिल्म का टेलर आउद कर दिया गया है ये तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेशhower और इस फिल्म को होंगे दोस्त इस फिल्म में बहुत सारे चीजे इसमें दिखाई गई है जो आपको बहुत ही बेस्ट लगने वाली है इस फिल्म में जी हो बहुत सारे चीजे हैं जो आपको काफी जदा इंटर्टेन्मेंट कर पाएंगे जी हां ऐसी यह फिल्म बनाई गई है इसमें बहुत सारे चीजे दिखाई गई है जो एक तर से कहें तो जो फिरन गाउं दिहात में जो चीजे होती है वैसे चीजे इस फिल्म में दिखाया गया है वही चीजे इस फिल्म में उतारा गया है तो फिरन कहीं न कहीं यह जो फिल्म है यह फिल्म बहुत सारे चीज़े जो है वो भी आपको काफी ज़्यदा इंटर्टेन्मेंट कर पाएगी दोस्तों बता दुम्हें आपको की देखिए भोजपरी फिल्म हो चाहे वो किसी भी इंडरेश्टी की फिल्म हो फिल्म की स्टोरी अगर दमदार होती है तो कहीं न कहीं जो ओडिय देखते हैं दोस्तों यह यह फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी जहां नो डाउट कि एफिल्म आपको बेकार लेगये लेकिन दोस्त अबता दो कि इस फिल्म के टेलर इंडरेश्ट किया गया वी फोर यू जो भो बचाई है और अभोचुबरी के जो 11 फिल्म होती है जिया इसे एक के माध्यम से आती रहती है कि दोस्त में आपको बता दुद थे ऊडिए भाण पुरी जो फिल्म है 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 जिसका नाम है मेरे प्यारों दोस्तों बहुरानिशास महारानी ही दोस्तों ये जी हाँ एक ऐसी फिल्म है जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी इस फिल्म के जितने भी सारी स्टार काश्ट हैं वो लोग काफी अनुभावी हैं वो लोग काफी ज़्यादा फिल्म किये हैं वो लोग बहुत सारे फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यारे दोस्तों यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी ज़दा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की अस्टोरी से लेकर इस फिल्म के फैक्ट से लेगा इस फिल्म की जितने भी साज चीज है वह आपको काफी ज़दा अच्छा लगे दोस्तों में आपको बता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ मेरे फ्यारत दोस्तों जिस फिल्म का नाम है आपको मैं बता दो दोड़ कि वह सास अनाडी बहुत खिलाडी अधु सास बहुणा दोस्ता बहुरानी सास महरानी सास महरानी में गष्च्ण क्रॅद आब करेक्टर और वह सारी अच्छा लगेगा जीङ liar現在 की अच्छा नहीं लेगा जीङ library Мें डॉक बहुत ही बहुत यह तिMy Omaha आपको मैं बता दो मेरे प्यार दोस्तों ति यह जो फिल्म है जी हाँ इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों ने काम किया है चाहिए वो डिरेक्टर हो चाहिए वो प्रोडूसर है चाहिए वो म्यूजिक डिरेक्टर हो चाहिए वो लिक्स राइटर हो चाहिए वो जी हाँ कम मेहनत किये हैं इस फिल्म को बनाने में यह नहीं कि मेहनत नहीं किये हैं सभी लोग काफी जड़ा मेहनत किये हैं तब जाकर यह तगड़ी फिल्म बनाई गई है जिहां बहुत ही तगड़ी फिल्म बनाई गई है और इस फिल्म में सभी चीछे वो आपको जिहां इसका तो कि अच्छा लगेगा विहां हर एक चीज इसमें आपको काफे व हुआ बहुतने वाला है दोस्तधों कि पील्म है बोश्पुरि की यह फिल्म हो पुरी में बनाई गई है और ऐसे में अगर बहुत भी में कहीं न कहीं अगर हमेशा बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारे ओडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगे दोस्त मैं आपको बता दो कि देखिये भोजपुरी फिल्म कि अगर बात के जाए तो भोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसे फिल्म बनाई जाती है जो कि औॐंडियंस को तो काफ़ी ज़्यदा पसंद लादि है और अरणD उसलिप फिल्मों को जींहां काफ़ी ज़्यदा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दूमें आपको कि यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको जी हाँ जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीजे जो है वह आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यारा बहुराने शास महाराने फिल्म जो बनाए गई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे सास सास कैसे बहू के साथ में रहती है बहू के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहू सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लएगा जी हां यह नहीं कि अच्छा नहीं लएगा जी हां आपको काफी जदा यह बेटरी लएगा बता दूमें आपको कि देखी है भोजपूरी फिल्म में जो होती है यह ऐसी फिल्म में होती है जो का होता है जलता है जिए जो फिल्म होती बहुत दिस लाजबा में यह फिल्म आपको जदूर्व पसंद आएगा इस फिल्म की जितने सारे चिजे वह भी आपको पसंद आने वाली है यह भी जो है बोश्पूरी में बनाई गई है और भोश्पूरी में जो फिल्मे आज के समय में बन रही है वह फिल्म है और को काफी को अब क्या कि वहादी सास महाराणी फ्रेंड आज में बहुचपूरी फिल्म का फूल रिफ्र गडिंव नकर आया हूं दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला कि बहुचपूरी चेहां नहीं पर दोस्तों यह भोजपुरी चै Cafe बहुत ही बहुत ही बेहतरीन फिल्म है और आप बनती ढही जो सकते हैं आपके बहुत हैं है Panama करा दो दोस्तों income का टेलर ाउठ गया गया है यह तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हम कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारी भोचपुरी फ्ल्म का फूल रिवी electrode आया हूंझ दोस्तों आज में आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानी सास महराइन जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तों ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की स्टोरी कैसी है इस फिल्म के फेक्ट क्या है और इस फिल्म से जुड़ हुई बहुत सारी बाते आज में आप सभी से से सेर करने वाला हूँ तो मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो में करने दोस्तों बहुरा निस जो आरे लेखास आराश घ्रज Möglich फिल्म दूस्तो यह फिल्म कैसी है इस फिल्म में हो बहुत Terra की करेगे तो दोस्तों में आपको को बता दो एक सब भूझ ओरनिष जो फिल्म की ना में बहूरानिश सास माहाने दूस्तों एक बता दुक देखिए जो फिल्म है बहुरानि सास महरानी दोस्तों ये ऐसे फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पूरे जिहां फैमिली बहुरानि सास महरानी फ्रेंड आज मैं भोजपुरी फिल्म का फूल रिवीव लेकर आया हूं दोस्तों आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानि सास महरानी जो भोजपुरी है तो प्रेंट कहीं नहीं है यह फिल्म आपको काफी ज़दा पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वह भी आपको काफी ज़दा इंटर्टेन्मेंट कर पाएगी दोस्तों बता दुमें आपको की देखिए भोजपुरी फिल्म हो चाहे वह किसी भी इंडर्श्टी की फिल्म हो फिल्म की स्टोरी अगर दंदार होती है तो द्रामा वाली फिल्म है और ऐसे फिल्म है अगर भोजपुरी में बैक टू बैक बनती है तो कहीं न कहीं जो भोजपुरी फिल्म है उठाले वह बहुत ही तरहकी करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपको बता दो को देखिए गसे साथ में औराने ने डोस्तों ये ऐसे फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पुरे जिए federally के साथ में बैठ कर जिह हां एक साथ जिए देख सकते हैं ऐसी एफिल्म बनाई गई है फ्रेंड में आपक बता दो चीजे आपको काफी ज़दा इंटर्टेर्मेंट कर पाएंगे जी हैं ऐसी यह कि फिल्म बनाई गई है इसमें बहुत सारे चीजे दिखाए गई है जो एक तर से गई हैं तो जो फ्रेंड गाउं दिहात में जो चीजे होती है वैसे चीजे इस फिल्म में दिखाया गया है वही चीजे इस फिल्म में उतारा गया है तो फ्रेंड कहीं न कहीं यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको काफे ज़्यदा पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीजे जो है वो भी आपको का सारे चीजे दिखाई गई है जो एक तर से कहें तो जो फ्रेंट गाउं दिहात में जो चीजे होती है वैसे चीजे इस फिल्म में दिखाया गया है वही चीजे इस फिल्म में उतारा गया है तो फ्रेंट कहीं न कहीं यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको काफी पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वह भी आपको काफी ज़दा इंटर्टेन्मेंट कर पाएगी दोस्तों बता दुमें आपको की देखिए भोजपुरी फिल्म हो चाहे वह किसी भी इंडरेश्टी की फिल्म हो फिल्म की स्टोरी अगर दमदार हो तो कई-नकाई जो अौडियन्स है वह उसे ज्ला ज्ला पसंद करती है और जादा से सकते भोजपुरी में लाज बचाई हुई है और बोजपुरी जो इसे यह वह पताते हम से आती रहती हो है दोस्त में आपको बतादोर्म लाजचा मैं जो फिल्म है अ intend बोच्पुरी जो मोवी है जिसका नाम है मेरे प्यारों दोस्तों बहुरानी सास महारानी दोस्तों ये फिल्म जी हां एक ऐसे फिल्म है जो आपको काफी जद्व है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ मेरे फ्यारों दोस्तों जिस फिल्म का नाम है आपको मैं बता दो सास अनाड़ी बहु खिलाड़ी सास बहुरानी सास महारानी बहुरानी सास महारानी में लिखने भी सारे करेक्टर हैं वो बहुत अच्छे करेक्टर है और वो सारे करेक्टर आपको अच्छा लगेगा जिस फिल्म का नाम है बहुरानी सास महारानी दोस्तों एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है और ऐसे फिल्म है अगर भोशपुरी म वह बहुत ही त्रेक करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपको बता दो को देखिए यह जो फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पूरे जिहां फैमली के साथ में बैट कर जीहां एक साथ जीहां देख सकते हैं ऐसी फिल्म बनाए गई है फ्रेंड में आपको बता दो देखिए जो फिल्म है बहुरानी सास महरानी दोस्तों इस फिल्म का टेलर आउट कर दिया गया है यह तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जीहां कर दो किये हैं इस फिल्म को बनाने में यह नहीं की मेहनत नही पुर्य हैं तक्री्म बनाई गई है जिस फिल्म में सवी चीजे अब को अच्छा लए यहां हर एक चीज़ इस में आपको काफे भेद्रीन लगने वाला है दोस्त अदादों कि रहे फिल्म है बोच्पुरी की यह फिल्म भोच्पुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में भुश्पुरी में कहीं न कहीं अगर काफी ज़्यादा पसंद आती है और आउडियंस उन सभी फिल्मों को जी हां काफी ज़्यादा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दुमें आपको कि यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको जी हां जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म ए एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीज़े जो है वो आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यारा दोस्तों सास कैसे सास सास कैसे बहुँ के साथ में रहती है बहुँ के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहुँ सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखायागा बता दू मैं आपको कि देखिया है भोजपूरी फिल्म में जो होती है यह ऐसी फिल्म होती है जो का होता है काहां तो फ्रेंड यह फिल्म है बोश्पूरी की यह बहुत थी जबरदस्त लाजबा कंटाफ किस्म का फिल्म है यह फिल्म आपको ज़रू पसंद आएगा इस फिल्म की जितने भी सारे चीजे वह भी आपको पसंद आने वाली है जी हाँ यह फिल्म जो है बोश्पुरी में बनाई गई है और बोश्पुरी में जो फिल्में आज के समय में बन रही है वह फिल्में जिहां आउडियंस को पाफी जो आपको काफी ज़रा इंटर्टेंमेंट कर पाएंगी जी हां ऐसी यह फिल्म बनाई गई है इसमें बहुत सारे चीजे दिखाई गई है जो एक तर से कहें तो जो फिरन गाउं दिहात में जो चीजे होती है वैसी चीजे इस फिल्म में दिखाया गया है वही चीजे इस उतार आ गया है तो लिघो यह फिल्म आपको काफ है अब पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वह भी आपको काफ हुआ है इंटरेयमेंट कर पाएगे दोस्तों बता ढ़ेद आपको की दीए भौजपरी फिल्म हो चाहे वह किसी बी की फिल्मती के स्टॉरी अगर धंदार होती है तो कहीं न न कहीं जो ऑडियंस है GG शू princistell कि जो है वह भी काफे जिदा के अद ten पनार improving इस film की बहुत सारे चीज़े जो है वो भी आपको काफी ज़िदा इutter फिल्म बहस्तर है और ज़यदा सज़दा लोग जो है ओ जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तोuh यह जो फिल्म है जी हां यह फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई हैं आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी जी हाँ नो डाउट कि फिल्म आपको बेकारा लएगे लेकित दोस्त बता दो कि इस फिल्म के टेलर अर्गलेश किया गया है बीफोरियू जो भुछपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है अब इक लसके तो बीफोरियू और प्रेंगव दो ही ऐसी फिल्म है जो आपको काफी जदा पसंदाएगी कि इस फिल्म के जितने भी सारे स्टार काशच्ड है वह लोग काफी अनुभवी है वह लोग काफी ज़दाफिल्म किय है वह लोग अब बहुत सारे कि अच्छी अचक्छे movement किये आपको इस पिर इन उस्क्री आपको में बतारो है कि वह वह सास अनारी बहुध थ्यम्सट्य बहुद्थ वह स सारे रहों को था ता बहुत असरे आपको तहने लेगा छी नहीं रहां आफ जीने भी सारे करेक्टर हैं और रोख पर एकले छेटे यहांदों होती होती है लगने वाला है आपको मैं बता दो मेरे प्यार दोस्तों इस फिल्म में कि सवी चीछे आपको है तो काफिये अच्छा लगेगा हर एक चीज इसमें आपको काफिक लगने वाला बनाई गई है और आपको और जितने भी सारी ऑडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगे दोस्त मैं आपको बता दो कि दहिए बोच पुरी फिल्म कि अगर बात के जाए यह फिल्म आपको जी हाँ ज़रूर देखना साहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीजे जो है वो आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यारा दोस्तों चलिए मैं आपको बता दू यहां पे कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ भुषानिश शाष महराने शाष माहाराने बर्ताव करती है और वहीं बहुत सार्ष के साथ में कैसे बर्ताव करती है वह चीजे इस फिल्म में देहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हाँ यह नहीं कि अच्छा नहीं लएगा जी हाँ आपको काफी जदा यह बहुत थी जबर्दस्त लाजबा कंटाफ किस्म का फेल बहुरानि सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानि सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूं दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानि सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तो यह फिल्म कैसी है इस फिल्म की स्टोरी कैस उठाले। वह बहुती त्रमक करेगी। मेरे प्यारेंडों सबसे पहले में आपको बताद्युक्त दुख दो देखिए जो फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पूरे फैमली में एक सात जिहां आप जिहां एक साथ ज गींख सकते हैं ऐसी ए decision बनाए गए हैando फ्रेंड में आपको बता दो देखिए जो फिल्म है बहुरानी सास महरानी दोस्तों इस फिल्म का टेलर आउट कर दिया गया है यह तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हों कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारे audience है वो इस film को जरूर देख लिए होंगे दोस्त इस फिल्म में बहुत सारे चीज़े इसमें दिखाए गई है जो आपको बहुत ही best लगने वाली है इस film में जी हो बहुत सारे चीजे हैं जो आपको काफी जड़ा entertainment कर पाएंगे ऐसी ये इन को फिल्म बनाई गई है इसमें बहोँ सारे चीजे दिखाई गई है जो एकता से कहें तो जो अजिए होती है वैसे चीज़े इस फिल्म में दिखाया गया है वही टीज़े इस फिल्म में उतारा गया है तो तो कहीं न कहीं यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको काफे ज़्यादा पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वह भी आपको काफी जदा इंटर्टेन्मेंट कर पाए बनाई गई है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी जी हाँ एक तरह से कहें तो भूजपूरी में लाज बचाई हुई है और भूजपूरी के जो प्लातर फिल्म होती है जी हाँ वे इसी चैनलों के माध्यम से आती रहती है दोस्त में आपको बतादो दखिये बें मैं होच पूरी जो फिल्म है जी हाँ मुष्पूरी जो मौही है अर जिसका नाम है मेरे प्यारे बैस्तों बहुरानी सास अमारानी दोस्तों यह फिल्म जी एक ऐसे फिल्म है जो आपको काफी ज़्यदा पसंद आएगी इस फिल्म के जितने भी सारी स्टार काश्ट है है वो लोग काफी अनुभवी हैं वो लोग काफी ज़्यदा फिल्म किये सास अनाड़ी बहु खिलाड़ी सास बहु रान सवरी बहु रानी सास महरानी बहु रानी सास महरानी में जितने भी सारे क्रेक्टर हैं वह बहुत ही अच्छे क्रेक्टर हैं और वह सारे क्रेक्टर आपको अच्छा लगेगा जिहां इन है कि सारे क्रेक्टर आपको अच्छा नहीं लएगा जियाएं। जितने भी सारे अपको बहुत भी भी रिद्रिन लाएं। łवर मैं बता दू मेरे प्यार दोस्तों यह जो फिल्म है, जियां। इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों काम किया है चाहिए वो इरक्टर हो चाहिए अडिल्र है चाहिए, भी साथ महारान फिल्म जो बनाई गई है वह सास पोतोहु पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहुत पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे कि यह जो फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में अगर भोजपुरी में कहीं न कहीं अगर हमेशा बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारे ओडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगी दोस्त में आपको बता दो कि देखिए भोजपुरी फिल्म कि अगर बात किया जाए तो भोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसे फिल्म बनाई जाती है जो एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीज़े जो है वो आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यार दोस्तों चलिए मैं आपको बता दो यहाँ पे कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ बहुराने शास महराने बहुराने शास महराने फिल्म जो बनाई गई है वो सास पो तोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और सास सास कैसे बहुरा के साथ में रहती है बहुरा के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहुरा के सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हाँ यह नहीं कि अच्छा नहीं लेगा जी ह यहां आपको काफी जदा यह प्यत्रीन लएगा बता दू मैं आपको कि देखिए बोजपुरी फिल्म में यह ऐसी फिल्म होती है जो का होता है फ्रेंड यह फिल्म है यह बहुत जबर्दस है अकंटाफ कि आफने का फिल्म है는데 फिल्म आपको ज़्यूर्ण की जितनी सवी सार चीजे वह भी आपको पसंद आने वाली है जी हां यह फिल्म जो है भोजपुरी में बनाई गई है और भोजपुरी में जो फिल्में आज के समय में बंद रही है वो फिल्में जी हां आउडियंस को काफी बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूँ दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की स्टोरी कैसी है इस फिल्म के फेक्ट क्या है और इस फिल्म से जुड़ ही बहुत सारी बाते आज में आप सभी से सेर करने वाला तो मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो में कंटीनियों बने रहें दोस्त पताओ कि बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज मैं बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूँ दोस्तों आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानि सास महरानी जो भूछ्षपरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की श्टोरी कैसी है इस फिल्म को ओर्ण के सब्सक्राइब वेर बहुत अच्रेक ही करेंगे यह लगए कि प्ल्म आपको बेकारा लेएगे नेकिद दोस्त बता दो कि इस फिल्म के टेलर अर्गलेच किया गया है बीफोरियू जो भोचपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है और एक तरह से कहे तो भोचपुरी में लाज बचाई हुई है और भोचपुरी के जो पतातर फिल्में होती है जी हाँ वे इसी चैनलों के माध्यम से आती रहती है दोस्त में आपको बता दो देखिए भोचपुरी जो फिल्म है जी हाँ भोचपुरी जो मोवी है जिसका नाम है मेरे प्यारों दोस्तों बहुरानी सास महरानी कि उसे ज्यादा ज्यादा से ज्यादा पसंद करती है और ज्यादा से ज्यादा लोगों को और कहती है कि इस फिल्म बेहत्तर है और ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वह जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों यह जो फिल्म है जी हाँ यह फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगे जी हाँ नो डाउट कि यह फिल्म आपको बेकार लेएगे लेकित दोस्त बता दो कि इस फिल्म के टेलर अर्गलिज किया गया है बीफोरियू जो भोचपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है और एक तरह से कहे है जो एक तरह से कहें तो फ्रेंड भोचपुरी में फिल्म के जितने भी सारी स्टार काश्ट है वो लोग काफी अनुभावी है वो लोग काफी ज़्यदा फिल्म किये हैं वो लोग बहुत सारे फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों आई जो फिल्म है यह फिल स्टोरी से लेकर इस फCryक से लेगा इस फिल्म की जितने बीकी सारे चीज़ हो आपको काफी जधा अच्छा लगेगा दोस्तों मैं आपको बता δोडा है आपको मैं बता दो मेरे प्यार दोस्तों ति यह जो फिल्म है जिहां इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों ने काम किया है चाहे वो डिरेक्टर हो चाहे वो प्रोडूसर है चाहे वो प्रोडूसर हो चाहे वो म्यूजिक डिरेक्टर हो चाहे वो लिक्स राइटर हो चाहे वह जी कंपोडर हो चाहए वह एडिटर हो चाहए वह एक्शन माष्टर हो कुल्यवगराफर हो यह काफे जदा मेहनत किये इस फिल्म को बनाने में सब्सक्राइब क्विश्चे थे तो यह लेका हर एक चीज इस आपको काफी बेहतरीन लगने वाला है दोस्त अदादो कि यह फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में अगर भोजपुरी में कहीं न कहीं अगर हमेश्या बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारी ओडियंस है वो लोगों को दिल में घर कर जाएगी दोस्त मैं आपको बता है ओडियंस को इतर से कहें तो काफी ज़धा पसंद आती है और ओडियंस उन सभी फिल्मों को जी हैं काफी ज़धा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दुमें आपको कि यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको जी हां जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीजे जो है वह आपको देखने को मिलेगी फिल्म जो बनाए है कि सास कैसे सास सास कैसे बहु के साथ में रहती है बहु के साथ में कैसे बढ़ताव करती है और वहीं है बहुत सब्सक्राइब करते हैं वह भी आपको पसंद आने वाली है यह फिल्म जो है भोश्पुरी में बनाई गई है और भोश्पुरी में जो फिल्में आज के समय में बन रही है वह फिल्में जिहां आउडियोंस को काफी मेरे प्यारे दोस्तों बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोश्पुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूं दोस्तों आज में आप सभी को बताने करने वाला हूं तो मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो में कंटेनियों बने रहें दोस्ताव कि बहुरानी सास महारानी जो भोश्पुरी फिल्म है दोस्तों यह भोश्पुरी की एक बहुत ही बेहतरिन फिल्म है और ऐसे फिल्म आगर भोश्पुरी जानते हैं इस फिल्म के कि टेष और इस फिल्म को कई वह गया है आफ जानते हैं और बहुत सारे जो हमारी आउडियन्स है वह इस फिल्म को जरूर देख लिए होगे दूस्त स्थ्किल में बहुत सारे चीजे पर लगने वाली है इस फिल्म में जी हो बहुत सारे चीजे हैं जो आपको काफी जदा इंटरटेनमेंट कर पाएंगी जी है ऐसी यह कि फिल्म बनाई गई है इसमें बहुत सारे बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिवीव लेकर आया हूं दोस्तों आज में आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तों ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की स्टोरी क महारानीं जो भोजपुरी फिल्म में दोस्तों ये भोजपुरी एक बहुत ही बह разработें भोजपुरी कि ये बहुत ही फिल्म और ऑफ बें में ज y team अज हो उसे फिल्म को आप अपने भाई खोक् ciert के साथम कर दिया गया है ये तो आप सभी भली जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हों कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारी आउडियन्स है वो इस फिल्म को जरूर देख लिए होंगे दोस्त इस फिल्म में बहुत सारे चीज़े इसमें दिखाई गई है जो आपको बहुत ही बेस्ट लगने वाली है इस फिल्म में जी हों बहुत सारे चीज़े हैं जो आपको काफी ज़दा इंटरटेन्मेंट कर पाएंगी जी हां ऐसी यह टिकी फिल्म हो फिल्म की स्टोरी अ और काती है कि इस फिल्म बैकतर है और जादा से ज्यादा लोग जो है वो जाए कर फिल्म को दीकते हैं दोस्तो यह जो फिल्म है जी हे फिल्म काफी अच्छी बनायी ऐ है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेंगे जी हां लो डावड के फिल्म आपको वेकारव लेएगे लेकिए दोस्त आप जो फिल्म है जी हां भुषपरी जो मोही है जिसका नाम है मेरे प्यारा दोस्तो बहुरानी सास महारणी दोस्तों ये फिल्म जी हं एक ऐसी फिल्म है जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी इस फिल्म के जितने भी सारी इस्टार काश्ट है वो लोग काफी कि मेरे दुस्तों इस फिल्म का नाम है आपको मैं बता दो शास नारी बहुत खिलारी सास बहुरानस सास महरानी में इतने ही सारे करेक्टर हैं वो बहुत ही अच्छे एग और वो सारी करेक्टर आपको प्या नगे गएगा बहुत ही तकड़ी यह फिल्म बनाई गई है और इस फिल्म में सवी चीज़े वो आपको जी हां एक एक काफे अच्छा लगेगा जी हां हर एक चीज इसमें आपको काफे भेहतरी लगने वाला है दोस्त अदादो कि यह फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में अगर भोजपुरी में कहीं न कहीं अगर हमेशा बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको जरूर देखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक तो बहुत सारे चीजे जो है वह आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यारा दोस्तों चलिए मैं आपको बता दो यहां पर कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हा कि अ करे मैं वह पात के ला रान कि सास कैसे आपको काफी जदा ये प्यत्रीन लएगा बता दू मैं आपको कि देखिए हैं भोजपूरी फेल्म में जो होती है जी हाँ ये ऐसी फिल्म होती है जो आज के समय में बंद रही है वो फिल्म जी हाँ ऑडियन्स को काफी फिल्म बनाए गई है फ्रेंड में आपको बता दो देखिए जो फिल्म है बहुरानी सास महरा ने दोस्तों इस फिल्म का टेलर आउट कर दिया गया है ये तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हों कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है ये आप सभ चीज़े इसमें दिखाई गई है जो आपको बहुत ही बेस्ट लगने वाली है इस फिल्म में जी हो बहुत सारे चीज़ इंटर्टेन्मेंट कर पाएगी दोस्तों बता दुमें आपको की दिखिए भोजपुरी फिल्म हो चाहे वह किसी भी इंडरेश्टी की फिल्म हो फिल् यह फिल्म बेहत्तर है और ज्यादाश्च ज्यादा लोग जो है ओ जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों यह जो फिल्म जी हाँ यह फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाये गई है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगे जी हाँ no doubt πिल्म आपको बिकार versucht nkos दोस्त बता दो कि इस फिल्म है वो लोग बहुत सारे आप फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों आए जो फिल्म है ये फिल्म आपको भी काफी जदा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की अस्टोरी से लेकर इस फिल्म की जितने भी साथ चीज है वह आपको काफी ज़्यादा अच्छा लगेगा दोस्त में आपको बता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ प्रोडूसर हो चाहे वो म्यूजिक डिरेक्टर हो चाहे वो लिक्स राइटर हो चाहे वो अच्छमाश्टर हो बीक्शन मैस्टर हो कुलिगराफर हो काफी ज़्यदा मेहनत किये हैं इस फिल्म को बनाने में यह नहीं कि महनत की हैं सभी लोग काफी जडा हैं उपथा बनने लाइगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी सारी ओडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगी दोस्त में आपको बता दो कि देखिए भोजपुरी फिल्म कि अगर बात किया जाए तो भोजपुरी फिल्म जो जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड दो जो है वह आप KO TIG से आपको देखने को मिलेगी तो एक फैरर दूस्त हो चलिए मैं आपको बतादू यहाँ कि यह जो कि यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हुट है बहुत रानिष शास महाराणी एंब बहुत रानिष शासमहारानी फल्म जो बनाएगे है वह सास के साथ में कैसे बर्ताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिया दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हां यह नहीं कि कि देखिए है कि भोजपुरी फिल्म में जो होती है कि यह ऐसी फिल्म होती है जो का होता है तो फ्रेंड यह जो फिल्म है बोपरानिसास महरानि दोस्तों यह ऐसे फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पूरे फैमिली के साथ में बैट कर जिहां एक साथ जिहां देख सकते हैं ऐसी फिल्म बनाए गई है फ्रेंड में आपको बता दो देखिए जो फिल्म है बहुरानि सास महरा ने दोस्तो इस फिल्म का टेलर आउट कर दिया गया है यह तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हों कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारे आउडियन्स है वो इस फिल्म को जरूर देख लिए होंगे दोस्त इस फिल्म में बहुत सारे चीज़े इसमें दिखाई गई है जो कर पाएगी दोस्तों बता दुमें आपको की दिखिए भोजपरी फिल्म हो चाहे वो किसी भी इंडिस्टी की फिल्म हो फिल्म की स्टोरी अगर दमदार होती है तो कहीं न कहीं जो आउडियन्स है वो उसे ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और कहती है तो कि इस फिल्म बहत्तर है और ज्यादा ज्यादा लोग जो है और जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों यह जो फिल्म है जी हां यह फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई है आपको ये दोस्तों ये फिल्म जी हां एक ऐसे फिल्म है जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी इस फिल्म के जितने भी सारी स्टार काश्ट है वो लोग काफी अनुभावी हैं वो लोग काफी ज़्यादा फिल्म किये हैं वो लोग बहुत सारे फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यारों दोस्तों ये जो फिल्म है ये फिल्म आपको भी काफी ज़दा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की अस्टोरी से लेकर इस फिल्म के फैक्ट से लेगा इस फिल्म की जितने भी साथ चीज़ है वह आपको काफी ज़दा अच्छा ल मेरे फ्यारे दुस्तों इस फिल्म का नाम है आपको मैं बता दो सास अनाडी बहु खिलाडी सास बहुरानी सास महरानी में दिखने भी सारे करेक्टर हैं वो बहुत अच्छे करेक्टर हैं और वो सारे करेक्टर आपको अच्छा लगेगा जिहां इनरे की सारे करेक्टर आपको अच्छा नहीं लिए privacy आपको बहुत ही भेदरी लगने बाला है आपको मैं बता दूल मेरे प्यारिस तो प्रेट Widow है जिहां इस फिल्म में जितने भी सारे आप लोगों ने काम किया है चाही वह Subscribe ये लोग तब टगड़ी फिल्म बनाई गई लगड़ी यह फिल्म बनाई गई है और इस फिल्म में सवी चीछे वो आपको जिहां एक तसके तो काफे अच्छा लएगा जिहां हर एक चीज इसमें आपको काफे बेहतरी लगने वाला है दोस्त अदादो कि यह फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारे ओडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगी दोस्तों चलिए मैं आपको बता दू यहां पर कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ बहुराने शास महराने फिल्म जो बनाए गई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हां इन्हें कि अच्छा नहीं लेगा जी हां आपको काफी जदा यह बेतरी लेगा बता दू मैं आपको कि देखिए है बोजपूरी फिल्म में जो होती है ये ऐसी फिल्में होती है जो का होता है का हो देखिए तो फ्रेंड ये जो फिल्म है बोजपूरी की ये बहुत थी जबरदस्त लाजबा कंटाफ किस्म का फिल्म है ये फिल्म आपको जबर पसंद आएगा इस फिल्म की जितने भी सार चीज़े है वह भी आपको पसंद बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोजपूरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूं दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपूरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की स्टोरी क कैसी है इस फिल्म के फैक्ट क्या है और इस फिल्म से जुड़ हूई बहुत सारी बाते आज मैं आप सबी से से शेयर करने वाला हूं तो मेरे प्यारे दोस्तों विडियो में कंटेनेव बने रहें दूस्त पता दो कि बहुरानिस ने पूरे जिहां फैंली के साथ में बैट कर छी हां एक साथ जियांता देख सकते हैं ऐसी एक फिल्म बनाए गए है आप फ्रेंड में आपको बता दो देखिए वह मैं बहुर कर पाए, दोस्तों बता दुने को की देखिए भुषपरी फिल्म हो चाहे वह किसी बी इंडरेश्टिकी फिल्म हो फिल्म की श्टोरी अगर दमदार होती है तो कहीं न कहीं जो आउडियन्स है वो उसे ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और कहती है कि यह फिल्म बहत्तर है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों यह जो फिल्म है जी यहां ये फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई धी है आपको ये फिल्म बहुत अच्छी लगेगा जी हां लोट्व तक्यों आपको विकार लेगए के लिएक दोस्त बदा दो कि इस फिल्म पी इस दो यह बीफोरियू जो भूचपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है और एक तरह से कहे तो फ्रेंड भूचपुरी में लाज बचाई हुई है और भूचपुरी के जो चतातर फिल्म होती है जी हां बहुत सारे अब फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यारे दोस्तों आए जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी जदा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की अश्टोरी से में कर इस फिल्म के उसे लेगा इस फिल्म की जितने भी जहें आपको काफी जड़ा अच्छा लगेगा दोस्तों में आपको बता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म का नाम है जी हां मेरे फैरे दुस्तों इस फिल्म का नाम है आपको मैं बता जो हो चाहे वो एडिटर हो चाहे वो एक्शन माश्टर हो कुरियोग्राफर हो सभी लोग काफी जदा मेहनत किये हैं इस फिल्म को बनाने में यह नहीं कि मेहनत नहीं किये हैं सभी लोग काफी जदा मेहनत किये हैं तब जाकर यह तगड़ी फिल्म बनाई गई है जी हां बहुत ही तगड़ी फिल्म बनाई गई है और इस फिल्म में वो ऐसे फिल्म बनाई आती है। जो कि अउडियन्स को इतना से कहते तो काफी ज़्दा पसंद आती है। और और आउडियन्स, उनसे सभी फिल्मों को जी हां काफी ज़्दा पसंद भी करते हैं। दोश्ट बता दुमें आपको. πबं यह है्ट आपकोगों कि यह गुह वारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीजे जो है वह आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यारे दोस्तों चलिए मैं सास कैसे बहु के साथ में रहती है बहु के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहु सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हाँ बता दो मैं आपको कि देखिया है कि यह बहुत ही जबरदस्त लाजबा कंटाफ किस्म का फिल्म है यह फिल्म आपको ज़रू पसंद आएगा इस फिल्म की जितने भी सारे चीज़े है वो भी आपको पसंद आने वाली है जी हां यह फिल्म जो है भोश्पुरी में बनाई आउडियन्स को काफी बहुरानी सास महरानी फ्रेंड आज मैं बहुरानी सास महरानी भोश्पुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूं दोस्तों आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानी सास महरानी जो भोश्पुरी फिल्म है दोस्तों यह फिल्म को आप अपने पूरे जिहां फैमली के साथ में बैठ कर जीहां एक साथ जीहां गेख सकते हैं ऐसी एक फिल्म बनाई गई है फ्रेंड में आपको बता दो देखिए बहुत ही बेस्ट लगने वाली है इस फिल्म में जीहां बहुत सारी चीजे हैं जो आपको काफी ज़्यदा इंटर्टेन्मेंट कर पाएंगी जीहां ऐसी यह तो कहीं न कहीं जो आउडियन्स है वो उसे ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा पसंद करती है और ज्यादा से ज्यादा लोगों को और कहती है कि इस फिल्म बहत्तर है और ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों यह जो फिल्म है जी हाँ यह फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी जी हाँ इस फिल्म के जितने भीसारी इस्टारकास्त है वह लोग काफी अनुभवह वह कारें। वह लोग काफी ढए फिल्म किये थे औस लोग अब बहुत सारे हैmi और एस फिल्म किये है तो इस तरह मेर दोस्तों आ यह फिल्म पसंद आएगी आप विल्म के की स्टोरी से लेकर सी्ट इस फेयर जितने भीыт equitable चीज है वह आपको काफी ज़्यादा च्छा लगे गा दोस्त में आपको वता दो कि यह फिल्म के नाम है जीहां नहीं लएगा जीहां जितने भी सारी क्रेक्टर है वह आपको बहुत ही भेहतरी लगने वाला है और आपको मैं बता दो मेरे प्यार दोस्तों कि यह जो फिल्म है जीहां इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों ने काम किया है चाहिए वह डिरेक्टर हो चाहिए लगने वाला है दोस्त अदादो कि यह फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में अगर भोजपुरी में कहीं न कहीं अगर हमेशा बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारे ओडियन्स है वो लोग को दिल में घर कर जाएगी दोस्त मैं आपको बता दो कि देखिए भोचपुरी फिल्म कि अगर बाद के जाए दोस्त बता दुमें आपको कि यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको जी हां जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीज़े जो है वो आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यारा दोस्तों चलिए मैं आपको बता दो यहां पर कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हां बहुराने शास महाराने फिल्म जो बनाए गई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे सास सास कैसे बहुँ के साथ में रहती है बहुँ के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहुँ सास के साथ में कैसे बरताव करती है न की वह चीज़े इस फिल्म में दिया दिखाया गया तो फ्रेंड यह जो फिल्म है बोछ पूरि की यह बहुत इबर्दस् लाजबा कंटाफ क्रिस्म का फिर्म है यह फिल्म आपको ज़्र पसंद है इस वह हैं युद सब्से हैं वह आपको पसंद आने वाली है जी हाँ यह फिल्म जो है भोजपुरी में बनाई गई है और भोजपुरी में जो फिल्में आज के समय में बन रही है वो फिल्में जी हाँ आउडियंस को काफी भोजपुरी फिल्म का ful review लेकर आया हूँ दोस्तों आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानी फिल्मे अगर भोजपुरी में back to back बनती है तो कहीं न कहीं जो भोजपुरी फिल्म है उठा ले वह बहुत ही त्रहकी करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपको बता दूए देखिए जो फिल्म है बहु राणी सास महरानी दूस्तों ये एक ऐसी फिल्म को आप अपने पूरे जीहां फैमली के साथ में बैठे कर जीहां एक सात GEEहां देख सकते हैं ऐसी एफ फिल्म बनाए गई है आफे फ्रेंड में आपको बता दूँ देखिए जो फिल्म है बहुरानि सास महरानी में जो चीजे होती है वैसे चीजे इस फिल्म में दिखाया गया है वही चीजे इस फिल्म में उतारा गया audio तो चाहिए उटेंड कør पाएगी दोस्तों बता अबने आपको की देखिये भोजपुरी फिल्म को चाहे वो और किसी ये इंडरियकी फिल्म की स्टोरी अगर धंदार होती है को मेरी जो पर क na 15 जाद में होगे जादा से जादा प्रश्पृर जो मोही है कि वह लोग बहुत सारे जो फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों आइज फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफिश्दा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की आश्टोरी से लेकर इस फिल्म की जितने भी साथ चीज है वह आपको काफी जदा अच्छा लगेगा दोस्त में आपको वता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ लिए दिक्टर हो प्रोडूसर हो चाहिए December रॉटार हो घिहां चुंफ बनाने में इन में जड़ा सौंथ है कि एंगा लुए फिल्म बनाई गई है ज been गई जिए ओगत फिल्म बनाई गई है यह यह इस फिल्म् вопрос चीज़ युष के टो काफिव भुषपूरी फिल्म जो बनाई जाती है वह ऐसे फील्म बनाई जाती है जो कि आवडियंस को यह तो काफी जदा पसन्द आती है। यह फिल्म को जरूर दिखना चाहिए क्योंकि फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीजे जो है वह आप सास सास कैसे बहु के साथ में रहती है बहु के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहु सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जिसमी का फिल्म है यह फिल्म आपको ज़़ी सारण चीजें, वह भी आपको पसंद आने वाली है जिस भौशpुरी में बनाई गई है और भौश्पुरी में जो फिल्म आज की समय में बंद रही है और फिल्म अॉडियंस को काफी बहुरानि सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानि सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूँ दोस्तो आज में आप सब्सक्राइन वाला हूं कि बहुरानी शास महरानी जो भुचपरी फिल्म है दोस्तो यह फिल्म कैसी है इस पिल्म क्या है और इस फिल्म से जुड़ हुई बहुत सारी वाते आज में आप सभीप से शेयर कर उठा ले वो बहुत ही त्रहकी करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपको बता दुख दिखिए यह जो फिल्म है बहुत ही बहुत ही बेस्ट लगने वाली है इस फिल्म में बहुत सारे चीजे है जो आपको काफी जदा इंटरटेर्मेंट कर पाएंगी जी हां ऐसी यह फिल्म बनाए गई है इसमें बहुत सारे चीजे दिखाई गई है जो एक तरसे कहें तो जो फिरन गाउं फिल्म की स्टॉरी अगर दमदार होती है तो कहीं न कहीं जो ऑडियंस है वो उसे जदा जदा से जदा पसंद करती है और जदा से जदा जदा लोगों को और कहती है कि शी invested है और ज्यादा से जदा लोग जो है ओ जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों यह फिल्म यह फिल्म है यह फिल्म भी काफी च्जि अच्छी बतयाई गई इस दोस्तों यह फिल्म जी हां एक ऐसी फिल्म है जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी इस फिल्म के जितने भी सारी इस्टार काश्ट है वो लोग काफी अनुभावी हैं वो लोग काफी ज़्यादा फिल्म किये हैं वो लोग बहुत सारे फिल्म किये हैं बहुरानी सास महरानी बहुरानी सास महरानी में जितने भी सारे करेक्टर हैं वो बहुत ही अच्छे करेक्टर हैं और वो सारे करेक्टर आपको अच्छा लगेगा जिहां इन है कि सारे करेक्टर आपको अच्छा नहीं लेगा जिहां जितने भी सारे करेक्टर है वह आपको बहुत ही भाध लगने वाला है आर आपको मैं बता दो मेरे प्यार दोस्तों ती इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों उल्ग यह हैं अच्छा लगेगा है हर एक चीज इसमें आपको काफी बेहतरी लगने वाला है दोस्त अदाद हो कि यह फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में खाई अगर हमेशा बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारी ओडियंस है वो लोगो दिल में घर कर जाएगी दोस्त में आपको बता दो कि देखिए भोजपुरी फिल्म कि अगर बाद के जाए तो भोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसे फिल्म बनाई जाती है जो ओडियंस को इतर से कहें तो काफी जदा पसंद आती है और और ऑडियंस उन सभी फिल्मों को भहु रानिश शास महराने फिल्म जो बनाए गयी है वो सास पतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहु पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहुत साथ के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हां यह नहीं कि अच्छा नहीं लेगा जी हां आपको काफी जदा यह बहतरी लेगा बता दूमें आपको कि देखिए है भोजपुरी फिल्म में यह फिल्म आपको जदू पसंद आएगा इस फिल्म की जितने भी सारव चीज़े है वो भी आपको पसंद आने वाली है जी हां यह फिल्म जो है भोजपुरी में बनाई गई है और भोजपुरी में जो फिल्में आ तो आपको काफी ज्यदा पसंद आएगी इस movement में जितने बीसारी rate इस स्टार करते हैं वो काफी अनुभवी है वो लोक काफी ज्यदा फिल्म किये हैं औरा माता है झाल यह तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों आई जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी ज़धा पसंद आएगी आपको में आप सभी से सेर करने वाला हूं तो मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो में कंटेने उब पने रहें दोस्ताद कि बहुराणिस आस महारानिन जो है लोग्त ही तरखी करेंगी तो दोस्तने आपको बतादों कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म के नाम है बहुरानिस सास महराने मैं दोस्तों एक फेमली डिरामा वाली फिल्म है और और हो इस फिल्म को जी हम कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारी आउडियन्स है वो इस फिल्म को जरूर देख लिए होंगे दोस्त इस फिल्म में बहुत सारे चीजे इसमें दिखाए गई है जो आपको बहुत ही बेस्ट लगने वाल में फिल्म बनाई गई है इसमें बहुत सारे चीजें दिखाए गई है कि स्टॉरि अगर दमदार होती है तो पहीं जो आउडियंस है वो उसे ज wie ज्यादा से जदा पसंड़ करती है और ज्यादा से जदा लोगों को और कहती है कि शीश्या जदा से लोग जो जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों ये जो फिल्म है जी हाँ ये फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई है आपको ये फिल्म बहुत अच्छी लगेगी जी हाँ भूच्परी जो मोई है जिसका नाम है मेरे प्यार वेश्टों बहुरानी सास महरानी दोस्तों ये फिल्म जी हां एक ऐसी फिल्म है जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी फ्रेंट इस फिल्म के जितने भी सारी स्टार काश्ट है वो लोग काफी अनुभावी हैं वो लोग बहुत सारे चिफा फिल्म कीये हैं तो है जो इस तरह मेरे फियारे दोस्तों आए जो फिल्म है यह फिल्म को भी काफी जश्श कपसंद आएगी आपको इस फिल्म की chiar मेकी ने ​​ cours है एक अच्छा लगेगा दोस्तों मैं आपको अतली हो एज की फिल्म की घू के लिए मेरे फ्यारे दुस्तों इस फिल्म का नाम है आपको मैं बता दो चाहिए वह लिक्स राइटर हो चाहिए वह जी हां कंपोजर हो चाहिए वह एडिटर हो चाहिए वह एक्शन मास्टर हो कुरियोगराफर हो कि सब्सक्राइटर हो फिल्म केजए है अध्य काफी ज़दा मेहनत किये हैं इस फिल्म को बनाने में ए नहीं केनाओ मेहनत किए है तो जाकर यह तगड़ी फिल्म बनाई गई है जीkins बहुत ही तकड़ी फिल्म बनाई गई है और और इस फिल्म में सभी चीज़े वो आप दोस्त में आपको बता दो कि देखिए भोजपुरी फिल्म कि अगर बाद के जाए तो भोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसे फिल्म बनाई जाती है जो आउडियंस को इतर से कहें तो काफी ज़्यदा पसंद आती है और आउडियंस उन सभी फिल्मों को जी हां काफी ज़्यदा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दुमें आपको कि यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको जी हां जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें कि सास कैसे सास सास कैसे बहु के साथ में रहती है बहु के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहु सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्में दिया ये ऐसी फिल्में होती है जो का होता है वह भी आपको पसंद आने वाली है जी हां ये फिल्म जो है भोश्पुरी में बनाई गई है और भोश्पुरी में जो फिल्में आज के समय में बन रही है वह फिलमें जिहां ऊट्रीयन्स को बहुत अच्छे क्रेक्टर रोज सारे क्रेक्टर आपको अच्छा लगेगा जिन नहीं कि सारे क्रेक्टर आपको अच्छा नहीं लेगा जितने इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों ने काम किया है चाहिए वो डिरेक्टर हो चाहिए प्रोडूसर हो चाहिए वो म्यूजिक डिरेक्टर हो चाहिए वो लिक्स राइटर हो चाहिए जी हाँ कमपोजर हो चाहिए वो इडिटर हो चाहिए जो फिल्म है भोशपूरी की यह फिल्म भोशपूरी में बनाए गई है और ऐसे फिल्म हमेश्यार बनने लाएंगी तो यह फिल्म अ're झार आपको और जितनेבी सारे ओंट्यश आ ne कि वो लोगों को दिल में घर कर जाएगी कि दूस्त में आपको बदा दो कि देखिए हैं भोजपुरी फिल्म कि अगर बात के जाए तो भोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसे फिल्म बनाई जाती है जो आूडियंस को त्र Sue Ski तो काफी ज़दा पसंद आती है और आउडियंस उनसे सास महराने फिल्म में जो बनाए गई है वो सास पो तोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे सास सास कैसे बहू के साथ में रहती है बहू के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहू सास के साथ में कैसे बरताव करती है कि में जो होती है कि यह ऐसी फिल्म होती है जो का होता है तो फ्रेंड यह जो फिल्म है बोश्पुरी की यह बहुत ही जबरदस्त लाजबा कंटाफ किस्म का फिल्म है यह फिल्म आपको जबर पसंद आएगा इस फिल्म की जितने भी सारज चीज़े है वह भी आपको पसंद आने वाली है जी हां यह फिल्म जो है बोश्पुरी में बनाई गई है और बोश्पुरी कि एक तर格 एंटव भोजपुरी में लाज बचायी हुए है ऑर मी हिसे वह गातिया विर में चेनलों के माध्यम से आती रहती है दोस्त मिंहें आपको बतादे देखिए भोजपुरी जो फिल्म है जी हां भोच्पुरी जो मोही है जिसका नाम है मेरे प्यारों दोस्तों बहुरानी सास महारानी अच्छा लगेगा दोस्त में आपको बता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ मेरे फ्यारों दोस्तों जिस फिल्म का नाम है आपको में बता दो कि बहुरानी सास महारानी में लिखने जी सारे क्रेक्टर हैं वह बहुत अच्छे क्रेक्टर हैं बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूं दोस्तों आज में आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म ह कैसी है इस फिल्म की स्टोरी कैसी है इस फिल्म के फैक्ट क्या है और इस फिल्म से जुड़ हुए बहुत जो भोजपुरी फिल्म है उठाले वह बहुत ही त्रेकी करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपको बता दुक देखिए जो फिल्म है बहुरानिस सास महरा साथ महारानी फ्रेंड आज में भॉष्पुरी फिल्म का फुल रिविवियूँ लेकर sounds दोस्तो एक ट्रामा वाली फिल्म है और ऐसी फिल्म m अगर भोष्पुरी में बैक टुबैक बंती है तो कहीं न कहीं जो भोष्पुरी है उठाले वो बहुती त्रेक करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले इस पिल्म को आप अपने वर इस बहुरानी सास महारानी इस भोट पुरी फिल्म का फूल रिव्यू ले कर कैसी है इस फिल्म की स्टोरी कैसी है इस फिल्म के फेक्ट क्या है और इस फिल्म से जुड़ हुई बहुत सारी बाते आज में आप सभी से से शेयर करने वाला हूँ बहुरानि सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानि सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभ्यू लेकर आया हूं दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानि सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है आपको बता दो कि ये ज जो भौशपूरी फिल्म है उठाले वह बहुत ही त्रेकी करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपको बता दूब दिखिए जो फिल्म है पोग्वराने सास महराने दोस्तों यह ऐसे फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पूरे जी हाँ फैमिली के साथ में बैट कर जी हाँ एक साथ जी सारे चीजे दिखाई गई है जो एक तर से कहें तो जो फ्रेंट गाउं दिहात में जो चीजे होती है वैसे को और कहती है कि इस फिल्म बेहत्तर है और ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वह जाकर फिल्म को देखते हैं दोस्तों यह जो फिल्म है जी हाँ यह फिल्म भी काफी अच्छी फिल्म बनाई गई है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी जी हर। फिल्म आपको वेकरा लेगे नेकित दोलस्त अबता दो कि इस फिल्म के टेलर ओर्गलिश कियागया है कि था उनुर्बवी हैं वह लूग काफी ज़ड़ा तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों यह जो फिल्म है यह बहुरानी सास महरानी में लिखने भी सारे क्रेक्टर हैं वह बहुत ही अच्छे क्रेक्टर हैं और वह सारी क्रेक्टर आपको अच्छा लगेगा जिहां इन है कि सारे क्रेक्टर आपको अच्छा नहीं लेगा जितने भ और इस फिल्म में सवी चीछे वो आपको जिह हां एक तरसके तो काफे अच्छा लगेगा जिहां हर एक चीज इसमें आपको काफे बेहतरी लगने वाला है दोस्त अदादो कि फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म अगर जितने भी शारे ओडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगे दोस्त में आपको बदा दो कि देखिए भोजपुरी फिल्म कि अगर बात के जाए तो भोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसे फिल्म बनाई जाती है जो बहुरानी शास महराने फिल्म जो बनाई जाई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे सास कैसे बहू के साथ में रहती है बहु के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहु सास कीसे बरताव करती हैं वह चीजे इस फिल्म में दिया दिखाया गया है जो आपको काफी यह तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हम कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारे आउडि कि लिए होंगे क Lei दोस्त इस फिल्म में बहुत सारे छीजे इसमेंThis में दिखाई गई है कर अची में बनाई गई है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगे की इति लेगे ले ये लेकित दोस्त इच्छानल में नहीं और पहुश्पूरी ये एक बहुत फिल्म और इंटर्टेरन की ला दो ही इसे चैनल है जो एक तरह से कहें तो फ्रेंड भोचपुरी में लाज बचाई हुई है और भोचपुरी के जो चदातर फिल्में होती है जी हाँ वे इसी चैनलों के माध्यम से तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों आए जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफिष दा बहुत सास अनाडी बहुद खिलाडी सास बहुरान सवी बहु रानी सास महरानी में लिखने भी सारे क्रेक्टर हैं वह बहुत ही अच्छे आपको अच्छा लगेगा जी हाँ इन है कि ये सारे इसक्ज आपको अच्छा नहीं लएगा जी हूँ जितने भी सारे इसक्ज आपको आपको बहुत ही बहतरी लगने वाला है गो ओने May ल 계속 काफे अच्छा लगेगा जी हाँ हर एक चीज इसमें आपको काफे बहतरी लगने वाला है दोस्त अदादो कि यह फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में अगर भोजपुरी में कहीं न कहीं अगर हमेशा बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारे ओडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगी दोस्त में आपको बता दो कि देखिए जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीजे जो है वो आपक तो देखने को मिलेगी तो मेरे दो चलिए वाम को बता दो यहां पर कि इस फिल्म है मोवीया जिस फिल्म का नाम है जियन कि मारानि बहुरानी शार्थ महरानि फ्ल्म को बनाए गई है वो सास पो तोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे सास कैसे बहू के साथ में रहती है बहू के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहू सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हाँ यह नहीं कि अच्छा नहीं लेगा यह ऐसी फिल्में होती है जो का होता है वाली है जी हाँ यह फिल्म जो है भोश्पुरी में बनाई गई है और भोश्पुरी में जो फिल्में आज के समय में बन रही है वो फिल्में जी हाँ आउडियन्स को काफी ऐसी यह फिल्म बनाई गयी है इसमें बहुत सारे चीज़े आपको काफी ज़दा पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वो भी आपको काफी जदा इंटर्टेर्मेंट कर पाएगी दोस्तों बता दुम्हें आपको की देखिए जो भोचपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है और एक तरह से कहें तो फ्रेंड भोचपुरी में लाज बचाई हुई है और भोचपुरी के जो तातर फिल्में होत जे वो आपको काफी जदा अच्छा लगेगा दोस्तों मैं आपको बता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ मेरे फैरे दोस्तों जिस फिल्म का नाम है आपको मैं बता दो बहु रानी सास महरानी में लिखने वी सारे क्रेक्टर हैं वो बहुत अच्छे क्रेक्टर बहु रानी सास महरानी फ्रेंड आज मैं बहु रानी सास महरानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूँ दोस्तों आज में आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानी सास महारानी जो भुछपरी फिल्म है दोस्तों ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की स्टोरी कैसी है इस फिल्म के फैक्ट क्या है और इस फिल्म से जुड़ ही बहुत सारी बाते आज में आप सभी से सेर करने वाला तो मेरे पयारे दोस्तो वीडियो में continue बने रहें दोस्ताद के बहुरानिस आस्माहरानियन जो भोजपनी फिल्म है ऐसी फिल्म है दिस फिल्म को आप अपने पूरे जी हम फैमिलि के साथ में गई है जो आपको बहुत ही best लगने वाली है इस film में बहुत सारे चीजे हैं जो आपको काफी ज़्यादा entertainment कर पाएंगे जी है ऐसी यह film बनाई गई है इसमें बहुत सारे चीजे दिखाई गई है जो एक तरसे कहें तो जो फ्रिन गउंधे हात में जो चीजे होती है वैसे चीज़े इस फिल्म में दिखाया गया है वही चीज़े इस फिल्म में उतारा गया है तो फ्रेंट कहीं न कहीं यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको काफी ज़्यदा पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वो भी आपको काफी ज़्यदा entertainment कर पाएगी दोस्तों बता दुम्हें आपको की देखिए भोजपुरी फिल्म हो चाहे वो किसी भी industry की फिल्म हो फिल्म की story अगर दमदार होती है तो कहीं न कहीं जो audience है वो उसे ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करती है और ज्यादा से ज़्यादा लोगों को भोजपुरी में लाज बचाई हुई है और भोजपुरी के जो दातर फिल्म होती है जी हां वे इसी चैनलों के माध्यम से आती रहती है दोस्त में आपको बता दो देखिए भोजपुरी जो फिल्म है जी हां भोजपुरी जो मोही है ज यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी ज़दा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की अस्टोरी से लेकर इस फिल्म के फैक्ट से लेगा इस फिल्म की जितने भी साज़ चीज है वह आपको काफी ज़दा अच्छा लगेगा दोस्तों मैं आपको बता दो कि यह जो फिल् लोगों ने काम किया है चाहिए वो डिरेक्टर हो चाहिए वो प्रोडूसर है चाहिए वो म्यूजिक डिरेक्टर हो चाहिए वो लिक्स राइटर हो चाहिए वो जी हां कॉम्पोजर हो चाहिए वो एडिटर हो चाहिए वो एक्षन माश्टर हो कुरियोगराफर हो चैंट सब्हें लोग चीहिंहां काफे ज़दा मेहनत किये इस फिल्म को बनाने में यह नहीं कि मेहनत नहीं किये हैं वह बोजपुरी फिल्म के अगर बात के जाये तो बोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसी फिल्म मनाई जाती हैं जो आउडियंस को ये तरह से तो काफी जदा पसंद आती है और आउडियंस उन सभी फिल्मों को जी हां काफी ज़्यादा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दुमें आपको कि यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको जी हां जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली कि यहां बहुराने शास महाराने फिल्म जो बनाए गई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास उर्शा जख्या वह आटकरती है वह चिजह इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी अहीरा कि एक अच्छा नहीं लेगा जी हां आपको काफी जज़्दा यह ब्यृत्रीन लाएगा बता दूमाने आपको कि देखिए है भोजपुरी फेल्म में जो होती है जी हाँ यह ऐसी फिल्म होती है जो का होता है तो फ्रेंड यह जो फिल्म है भोजपुरी की यह बहुत थी जबर्दस्त लाज़ा और मेहनत किये हैं इस फिल्म को बनाने में यह नहीं कि मेहनत नहीं किये हैं सभी लोग काफी जड़ा मेहनत किये हैं तब जाकर यह तगड़ी फिल्म बनाई गई है जी हाँ बहुत ही तगड़ी फिल्म बनाई गई है और इस फिल्म में सभी चीछे वह आपको जी हाँ एक तसके तो अच्छा लगेगा जी हां हर एक चीज इसमें आपको काफी बहतरीन लगने वाला है दोस्त अदा दो कि यह फिल्म है भोजपुरी की यह फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्म में अगर भोजपुरी मनाई जाती है जो आउडियंस को इतर से कहे तो काफी ज़्यादा पसंद भी करते हैं के दोस्त बता दूंए आपको कि यह जो फिल्म है उस फिल्म आपको छी यहां जरूर देखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिलिक ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत बहुत छो ढेक्योश hebben वह कैसे बहुँ के साथ में रहती है बहुँ के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहुँ साज के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हां यह नहीं कि अच्छा नहीं लेगा जी हां तो फ्रे यह फिल्म को जरूरे पसंद आएगा जिद्म की जी को बभी पाइन्स है वह इस फिल्म को ज़रूर देख लिये होंगे दोस्त इस फिल्म चीजें में दिखाए गई है जो आपको बहुत लगने वाली है इस फिल्म में जी हों बहुत सारे चीजे हैं जो आपको काफी ज़दा इंटर्टेन्मेंट कर पाएंगी जी हैं ऐसी ये आज में बहुरांुसस महाराणी भोजपुरी फिल्म का फूल रिवीव लेकर आया हूँ दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूँ दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है आज में बहुरानि सास महरानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिविव लेकर आया हूँ दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानि सास महरानी जो भोजपुरी फिल्म है बता दो को देखिए यह जो फिल्म है बहुरानि सास महराने दोस्तों यह एक ऐसी फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पूरे जी हां फैमिली के साथ में बैट कर जी हां एक साथ जी हां गेख सकते हैं ऐसी एक फिल्म बनाए गई है फ्रेंड में आपको बता दो देखिए यह जो फिल्म है बहुरानि सास महराने दोस्तों इस फिल्म का टेलर आउट कर दिया गया है यह तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हां कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप स और किसी भी industry की फिल्मersonen Chaos ऐगर दंदार होती है तो कहीं न कहीं जो लाइट है वह उसे ज्याधा ज्याधा से ज्याधा पसंद करती है दो ज्याधा से ज्याधा लोगों को और कहती है कि इस ये फिल्म बहतर है और ज्ञाद से ज्यादा लोग जो है वो जाकर इनको देखते हैं दोस्तों यह जो फिल्म है जी हाँ यह फिल्म भी काफी अच्छी दनाई गई है डिकार पो जाद हो कि इस फिल्म के टेलर अर्गलिज किया गया है बीफोरियू जो भोचपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है और एक तरह से कहें तो भोचपुरी में लाज बचाई हुई है और भोचपुरी के जो वो लोग काफी ज़्यदा फिल्म किये हैं वो लोग बहुत सारे इस तरह मेरे प्याद दौस्तों आए जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी ज़्यदा पसंद आएगीजिfound की एकुस्ली से लेकर इस फ़िल्म के फैक्ट से लेगा इस फिल्म की जितने भी साइज़ चीज है इस फिल्म पितने भी सारे लोगों ने काम किया है चाहे वो दि caution horas एचा अभी जिख डिरेक्टर हो चाहे वो लिक्स गरह हो चाहे वो जिहा कॉंपोजर हो जिख और और एडिटर हो चाहे वो एक्शन माश्टर हो कुरियोगराफर हो सब्सक्राइब लोग जी हैं काफे जदा ऐसे फिल्में अगर भोजपुरी में कहीं न कहीं अगर हमेश्या बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको और जितने भी शारे ओडियंस है वो लोग को दिल में घर कर जाएगे दोस्त में आपको बता दो कि देखिए भोजपुरी फिल्म कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ बहुराने शास महराने फिल्म जो बनाए गई है वो शास पोतोहू पर अधारित फिल्म है यानि कि सास दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हाँ यह नहीं कि अच्छा नहीं लेगा जी हाँ आपको काफी जदा यह बेतरी लएगा खिश्म का फिल्म है यह फिल्म आपको ज़रू पसंद आएगा इस फिल्म की जितने भी सारे चीज़े है वो भी आपको पसंद आने वाली है जी हाँ तो इस फिल्म का टेलर आउद कर दिया गया है यह तो आप सभी भली बाती जानते हैं इस फिल्म के टेलर और इस फिल्म को जी हों कई सारे जगहों पे रिलीज भी कर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारी आउडियंस है वो इस फिल्म को जरूर कर दोंट कर पाएगए हैं तो इस पर फिल्म की बहुत काफी ज़दा पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़ें जो है वह भी आपको काफी है entertainment कर पाएगी दोस्तों बता दुमें आपको की देखिए भोजपरी फिल्म हो चाहे वो किसी भी industry की फिल्म हो फिल्म की story अगर दमदार होती है तो कहीं न कहीं जो audience है वो उसे ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और कहती है कि इस फिल्म बहत्तर है और अध्यम से आती रहती है दोस्त में आपको बता दो देखिए भोजपरी जो फिल्म है जी हाँ भोजपरी जो मोही है जिसका नाम है मेरे प्यार दोस्तों बहुरानी सास महरानी दोस्तों यह फिल्म जी हाँ एक ऐसी फिल्म है जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी इस फिल्म के जितने भी सेस्टार काहश्ट है वो काफी अनुभावी हैं वो लोग काफ ही यदा फिल्म किया है ऑवा नो transfis पहने आपको मैं बता जो भे हूर67 नारि बहु खिर 65 बहुराहत बहुराने सास महाराणी देशनी साहरे करेक्टर हैं वो बहुत ही अच्छे करेक्टर है और वो सारी करेक्टर आपको अच्छा लगेगा जिहां इन है कि सारे करेक्टर आपको अच्छा नहीं लगेगा जितने भी सारी करेक्टर है वो आपको बहुत ही भैदरी लगने वाला है आपको मैं बता दूँ मेरे प्यार द बनाई गई है यहां बहुत ही तकड़ी ये फिल्म बनाई गई है और इस फिल्म में सबी चीछे वह आपको काफे अच्छा लगए गाँ यहां हर Eck चीज इसमें आपको काफे भे बहत्रील लगने वाला है दोस்कब दादों कि यह फिल्म है भोजपुरी की ये फिल्म भोजपुरी में बनाई गई है और ऐसे फिल्में अगर भोजपुरी में कहीं आउडियन्स को इतर से कहे तो काफी ज़दा पसंद आती है और आउडियन्स उन सभी फिल्मों को जी हां काफी ज़दा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दुमें आपको हिए यह जो फिल्म है पिल्म और आपको जिहां जरूर दिखना साहिए क्योंकि एक परिवारिक्न है परिवारिख也 है एक इसने हिए है यह जो में और है जिस का नाम है ज bak 아 बहु राने शास महराने फिल्म जो बनाए गई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि बहु के साथ में रहती है बहु के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहु सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लएगा जी हां यह नहीं कि अच्छा नहीं लएगा जी हां आपको काफी जदा यह बेतरी लएगा पर फ्रेंड यह जबर्दस्त लाजबा कंटाफ किस्म का फिल्म है यह फिल्म आपको जरूर पसंद आएगा इस फिल्म वह बहुत ही तरहकी करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपकर दिया गया है यह आप सभी जानते हैं और बहुत सारे जो हमारे आउडियंस है वो इस फिल्म को जरूर देख लिए होंगे दोस्त इस फिल्म में बहुत सारे चीज़े इसमें दिखाई गई है जो आपको बहुत ही बेस्ट लगने वाली है इस फिल्म में जी हो बहुत सारे चीज़े हैं जो आपको काफी ज़दा इंटर्टेर्मेंट कर पाएंगी जी है आज में बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिभीव लेकर आया हूँ दोस्तो आज में आप सभी को बताने वाला हूँ कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तो ये फिल्म कैसी है इस फिल्म की इसे हैं इस फिल्म के fact क्या है और इस फिल्म से जूरु भी बहुत सारी बाते आज में आप सबीसे चींश हैर करने वाला हो उठाले वह बहुत ही तरहक करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले में आपको बता दो को देखिए यह जो फिल्म है बहुरानी सास महराने दोस्तों यह एक ऐसी फिल्म है जिस फिल्म को आप अपने पूरे जिहां फैमली के साथ में बैट कर जिहां एक साथ जिहां देख सकते हैं ऐसी एक फिल्म बनाए गई है फ्रेंड में आपको बता दो देखिए जो फिल्म है बहुरानी सास महारानी आपको काफी जदा इंटर्टेर्मेंट कर पाएंगी जी हां ऐसी यह कि फिल्म बनाए गई है इसमें बहुत सारे चीजे दिखाई गई है जो एक तर से कहें तो जो आद गउंचा के इस फिल्म में दिखाया गया है वही उतारा गया है पसंद आने वाली इस फिल्म की बहुत सारे चीजा अच्छी चैनल है ली इस है जो एक तरह से कहें तो भूचपूरी में आपको काफी ज़्यदा पसंद आएगी इस फिल्म के जितने भी सारी इस्टार काश्ट है वो लोग काफी अनुभावी हैं वो लोग काफी ज़्यदा फिल्म किये हैं वो लोग बहुत सारे अलब फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों आए जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी ज़्यदा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की इस पील्म के सारी चीजिँ इन्य बी सारे लोगों किया है चाहे वो डिरेक्टर हो चाहे वो प्रोडूसर हो चाहे वो काफे जदा मेहनत किये है इस फिल्म को बनाने में मेहनत नहीं की है सबी लोग काफी ज़दा तब जाकर ये वो दिल में घर कर जाएगी दोस्त में आपको बताद हो कि दखिया है भोझपुरी फील्म कि अगर बात के कैसे सास सास कैसे बहुओ के साथ में रहती है बहुओ के साथ में कैसे बढ़ता हो करती है जो होती है यह ऐसी फिल्म होती है जो का होता है तो फ्रेंड यह जो फिल्म है बोचपुरी की यह बहुत थी जबर्दस्त लाजबा कंटाफ किसम का फिल्म है किसी भी इंडस्टी की फिल्म हो फिल्म की स्टोरी अगर दमदार होती है तो कहीं न कहीं जो आउडियन्स है वो उसे ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और कहती है कि यह फिल्म बहत्तर है और ज़्य को यह जो फिल्म फिल्म बिकाफी नशी किल आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी जिए, इसकर तो बेंगे बादो कि इस फिल्म के टेलर इस किया गया है award वोजपुरी कि एक बहुत ही अच्छी चैनल है लोग बहुत सारे अब फिल्म किये हैं तो इस तरह मेरे प्यार दोस्तों आए जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी जदा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की अस्टोरी से लेकर इस फिल्म की जितने आफको आपी जदा अच्छा लगेगा दूस्त में आपScript है जी हां इस फिल्म में जितने पी सारे लोगों काम किया और ब्रवर्श होज़र प्रोडूसर हो चाहिए हो म्यूजिक डिरेक्टर हो चाहे वो लिक्स राइटर हो चाहे वो जी हां कॉमपोजर हो चाहे वो इडिटर हो चाहे वो एक्शन माश्टर हो कुरियोगराफर हो सब्सक्राइब लोग जी मनाई जाती है जो अउडियन्स को इतर से कहे तो काफी ज़दा पसंद आती है और आउडियन्स उन सभी फिल्मों को जियां काफी ज़्यदा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दूमें आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यार दोस्तों चलिए मैं आपको बता दू यहांपे कि यह जो फिल्म है जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जियां बहुराने शास महाराने फिल्म जो बनाए गई है वो शास पोतोहू पे अधारित फिल्म है या बहुजपुरी फिल्म में जो होती है यह ऐसी फिल्म में होती है जो आउडियंस को काफी तो एक फैमली ड्रामा वाली फिल्म है और ऐसी फिल्म में अगर भोशपुरी में बैक टू बैक बनती है तो कहीं न कहीं जो भोशपुरी फिल्म है उठा ले वह बहुत ही त्रैक की करेगी मेरे प्यारे दोस्तों सब्से पहले में आपको बता दूब को देखिए यह जो फिल्म है बहुरानि सास महरा न है दोस्तों być 1 फिल्म को आप अपने पूरे प Łम्रे साथ में बैट एक साथ जी हां गेख सकते हैं ऐसी एक फिल्म बनाय गई है है फुरेंड में आपको बता दो देखिए जो फिल्म है भिभू आध दिखाया गया है वही छी इस फिल्म के उतारा गया है तो फरेंड कहीं यह फिल्म आपको काफी ज़्यदा पसंद आने वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वह भी आपको काफी ज़्यदा इंटर्टेन्मेंट कर पाएगी दोस्तों बता दुम्हें आपको की देखिए भोजपरी फिल्म हो चाहे वह किसी भी इंडरेश्टी की फिल्म फिल्म की स्टोरी अगर दमदार होती है तो कहीं ना कहीं जो ओडियन्स है वह उसे जदा जदा से जदा पसंद करती है और जदा से जदा लोगों को वे इसी चैनलों के माध्यम से आती रहती है दोस्त में आपको बतादे देखिए भोजपुरी जो फिल्म है जिहां दोस्तों बहुरानी सास महराने कि दोस्तों ये फिल्म जी हां एक ऐसी फिल्म है जो आपको काफी ज़्यादा पसंद आएगी इस फिल्म को जितने भी सारी इस्टारकाष्ट हैं काफी अनुभावी हैं वह लोग काफी ज़्यदा फिल्म किये हैं और लोग बहुत सारे और आपको मैं बता दो मेरे प्यारकों दो कि घुनित इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों राने काम किया है चाहिए वह दिरेक्टर हो चाहिए अगर भोजपुरी में कही नहीं अगर हमेशा बनने लईएगी तो यह फिर्म आप को और इस संसे ओडियन्स है वो लोग को दिल में घर कर जाएगे दोस्त मैं आपको बता दो कि देखिए भोच पुरी फिल्म कि अगर बात के जाए जो चलिए मैं आपको बता दो यहां पर कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ तो अब भूद आनिश वहीं बहुत साथ के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हां यह यह अच्छा नहीं लेगा जी हां आपको काफी जड़ा यह पहत्री लेगा तो फ्रेंड ये जो फिल्म है बोजपुरी की यह बहुत थी जबर्दस्त लाजबा वाली है इस फिल्म की बहुत सारे चीज़े जो है वह भी आपको काफी जदा इंटर्टेन्मेंट कर पाएगी दोस्तों बता दुम्हें आपको की देखिए बोजपुरी फिल्म हो चाहे वह और किसी भी इंडर्श्टी की फिल्म हो आज में बहुरानी सास महारानी फ्रेंड आज में बहुरानी सास महारानी भोजपुरी फिल्म का फूल रिवीव लेकर आया हूं दोस्तों आज में आप सभी को बताने वाला हूं कि बहुरानी सास महारानी जो भोजपुरी फिल्म है दोस्तों ये फ्रिल्म कैसी है इस फ्रिम करने को इया है और इस फ्रिम से जूरूरी फ्रिम है उठा ले वह बहुत हीत रही के करेगी मेरे प्यारे कहले। चुएए जो पेल्म है वहुआन इसास महरने चृतार हुआव हम् पूरे जिहां ऐसी इस एक फिलम बनाए गई है इसमें बहुत सारे चीजें दिखाई गई है स lle फिल्म बनाए गई है इस में बहुत सारे चीजर दिखाई गई है जो आहल चीज 근े जो होती है वह सी चीजह इस में दिखाए गया है वही से जी इस फिल्म यहिण कहीं कहीं आपको काफी ज़्यधा पसंद आने वाली जो है यह फिल्म की बहुत सारी चीज में को आपको आप नो डाउट कि यह फिल्म आपको बेकारा लेगे लेकिन दोस्त बता दो कि इस फिल्म के टेलर और रिलिच किया गया है बीफोरियू जो भूचपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है और एक तरह से कहें तो भूचपुरी में लाज बचाई हुई है और भूचपुरी दोस कि आपको इस फिल्म की अस्टोरी से लेकर इस फिल्म के फैक्ट से लेगा इस फिल्म की जितने भी साथ चीज़ है वह आपको काफी जदा अच्छा लगेगा दोस्त मैं आपको वता दो कि यह जो फिल्म है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ कि अच्छा लगेगा जी हाँ इन है कि सारे अपको अच्छा नहीं लएगा जी आपको बहुत ही भैदरी लगने वाला है आपको मैं बता दूंदे प्यार दोस्तों ति यह जो फिल्म है जी हाँ इस फिल्म में जितने भी सारे लोगों पास巧 को जी हाँ अपको दिल में घर कर जाएगी की दोस्त में आपको बढ़ा दो किदीं है भोजपुरी फिल्म कि अगर बात के जाए तो भोजपुरी फिल्म जो बनाई जाती है वो ऐसे फिल्म बनाई जाती है जो आउडियंस को ये फिल्म एक परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है इसमें आपको बहुत सारे चीजे जो है वो आपको देखने को बिलेगी तो मेरे फ्यारा दूस्तों चलिए मैं आपको बता दू यहां पर कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हाँ बहुत आने शाष महरानी वह चीज़े इस फिल्म में दिहा दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी हाँ यहां यह नहीं कि अच्छा नहीं लेगा जी हाँ आपको काफी जदा यह बेटरी लेगा बता दू मैं आपको कि देखिये हैं तो फ्रेंड यह जो फिल् दसलाजबाद कंटाफ कि रिम यह फिल्म आपको जरुदू पसंड आएगा इस फिल्म की जितने वी सारी चीज़े हैं वह भी आपको पसंद आने वाली है जिहां है जो है बोजपूरी में बनाए गई है और भोजपूरी में जो फिल्में आज के समय बंद रही है वह फिल्म canal बता दो कि इस फिल्म के टेलर रिलिज्ट किया गया है बीफोरियू जो भोचपुरी की एक बहुत ही अच्छी चैनल है और एक तरह से कहें तो फ्रेंड भोचपुरी में लाज बचाई हुई है और भोचपुरी के जो चतातर फिल्में होती है जी हां वे इसी चैनलों के माध देखिए भोचपुरी जो फिल्म है जी हां भोचपुरी जो मोही है जी है तो इस तरह मेरे प्यारों दोस्तों आए जो फिल्म है यह फिल्म आपको भी काफी जदा पसंद आएगी आपको इस फिल्म की स्टोरी से लेकर इस फिल्म के फैक्ट से लेगा इस फिल्म की जितने पושर्फेल चीज़ होगों काफी जळा अच्छा लगेगा केसो Huh चैठेटेटलाई बहु सास अनारी बहु खिलाडी साव सब और बहु раст है महाराणी भी राद में नहीं अद। आपको मैं बता दो दो मैरे प्याब दोस्तो ति एजो फिल्म है जी हां इस फिल्में जितने भी सारे लोगों ने काम किया है चाहिए वो ढिरेक्टर हो चाहिए काफे जधा मेहनत किए हैं यहां इतर एक है तो काफे अच्छा लगेगा हर एक चीज इसमें आपको काफे बेहतरीन लगने वाला है दोस्त गदादो कि यह फिल्म भोजपूरी में बनाए गई है और ऐसे फिल्म में अगर हमेश्य फिल्म बनाई जाती है जो ऑडियंस को इतर से कहे तो काफी जढ़ा प फिल्मों को जी हां काफी ज़्यदा पसंद भी करते हैं दोस्त बता दूमें आपको कि यह जो फिल्म है यह फिल्म आपको जरूर दिखना चाहिए क्योंकि यह फिल्म परिवारिक फिल्म है एक फैमिली ड्रामा वाली फिल्म है बहुराने शास महाराने फिल्म जो बनाए गई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे कि कि सिफिल्म में दिखाया गया है जो आपको काफी अच्छा लेगा जी यह kalk Daha दो मैं आपको कि देखिए भोजपुरी फेल्म कि जो होती है कि तो यह है आईसी फिल्म होती है जो का होता है वो भी आपको पसंद आने वाली है जी हां ये फिल्म जो है भोषपुरी में बनाई गई है और भोषपुरी में जो फिल्में आज के समय में बन रही है वो फिल्में जी हां आउडियंस को काफी जी हां कुमपोजर हो चाहे वो इडिटर हो चाहे वो एक्षन माश्टर हो कुरियोग्राफर हो सब्सक्राइब काफी जदा मेहनत किये हैं इस फिल्म को बनाने में यह नहीं के मेहनत नहीं किया है सबी लोग काफी जड़ा मेहनत कुए है तो जाकर यह तगड़ी फिल्म बनाई गई है जिहां बहुत ही तगड़ी फिल्म बनाई गई है और ऐसे फिल्म में अगर भोजपुरी में कहीं न कहीं अगर हमेशा बनने लाएगी तो यह फिल्म आपको देखने को मिलेगी तो मेरे फ्यारा दोस्तों चलिए मैं आपको बता दूं यहां पे कि यह जो फिल्म है यह जो मोवी है जिस फिल्म का नाम है जी हां बहुराने शास महाराने फिल्म जो बनाए गई है वो सास पोतोहू पे अधारित फिल्म है यानि कि सास और बहू पे अधारित फिल्म है कि सास कैसे सास सास कैसे बहुँ के साथ में रहती है बहुँ के साथ में कैसे बरताव करती है और वहीं बहुँ सास के साथ में कैसे बरताव करती है वह चीजे इस फिल्म में दिहां दिखाया गया है बोजपुरी फिल्म में जो होती है यह ऐसी फिल्म में होती है जो का होता है बोजपुरी की यह बहुत थी जबरदस्त लाजबा कंटाफ किस्म का फिल्म है यह फिल्म आपको ज़रू पसंद आएगा इस फिल्म की जितने भी वह भी आपको पसंद आने वाली है जी हां यह फिल्म जो है भोश्पुरी में बनाई गई है और भोश्पुरी में जो फिल्में आज के समय में बन रही है वह फिल्में जी हां ओडियंस को काफी